हाँ दोस्तो आज के इस वीडियो मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप किस तरसे अपने ब्लॉग के पोस्ट में एक डाउनलोड का बटन एड़ कर सकते हैं जिस तरसे आप देख सकते हैं यह डाउनलोड यह क्लिकेबल बटन है इसमें क्लिक करेंगे तो हमारी जो भी होगी यानि कि डाउंडर लोकेशन होगा वहां पर यह पोच जाएगा ओके दोस्तों तो अगर आप भी सीखना चाहते हो किस तरह से अड़ करना है बहुत ही सिंपल है तो मैं आपको इसमें सीखाने वाला हूं दोस्तों मैं टाइम पस नहीं करता है आपको बताओगा बस इतन सकते हैं यह मेरी GDA scenario की post है वही वाली मैंने copy कर ली है और आप मुझा करना है यहां उपर image को option दीखे का तो इस पर click किजिए यहां से choose file से आप जो भी button upload करना चाहते हैं वो image download कीजिए google से download button bng लिखके search कीजिए और इसको select करके add image click कर दीजिए इसका अगर आपको size customize करना ह अब बाद आती है इसको clickable कैसे बना है आपको क्या करना है इस पर एक बार click करना है यहां पर link option दीखेगा इस पर click कीजिए काफी लोग बोलते है नहीं हो रहा तो आपको यह second time भी करना है पहली बार नहीं होता second time आपको link option मिलेगा तो ऐसा आपके सामने option आ जाएगा यहा आपको कोई बी लिंक हो इसको आपको यहां पर paste करना है जैसे कि हम यहां से copy कर लेता हूं इसको copy करके हम लोग यहां पर paste कर देते हैं simply okay तो simply आपर paste कर दीजिए okay कर दीजिए और इसको आपको यहां से update कर देना है तो update करने के बाद हम इसको खोल के मैं आपको दिखा देत आता हूं और यह दिखिये इस पे मैं क्लिक का या आइकोन भी आ रहा है तो इस पे क्लिक करूंगा मैं तो यह हमें उसी साइड पर ले जाएगा दोस्तों बहुत ही सिंपल है आप भी कर पाओगे दोस्तों फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही देखने के लिए आपका भ